सांसर के कड़े आदेश के बाद भी बाजार में पॉलिकिन का चलन रुकने का नाम नहीं ले रहा है इसी के चलते बीती देर सांब भोगाओ बाजार में नगर पंचायत के अधिकारी उद्वारा पॉलिकिन को लेकर कड़ा चेकिंग अभ्यान चलाया गया इसमें आदा दर्जन दुकानों से पॉलिकिन बरामत कर उनके चालान किये गए सनिवार को दोपैर दो बजे मुख जीटी रोड चौराहे से लेकर पुरानी आलू मंडी तक पॉलिथीन बेचने वालों वा पॉलिथीन में ख़द पदार्त देने वाले दुकानदारों के खिलाफ नगर पंचायत के अधिसासी अधिकारी स्याम बरन सरोज ने नगर पंच किलो पॉलिथीन बरामत की साथ ही टीम ने दुकानदारों के चालान भी काटे कुछ दुकानदार अपनी अपनी दुकानों के सटर बंद करकर भाग खड़े हुए वाई कुछ दुकानदारों ने होली के त्योहार पर पॉलिथीन अभ्यान चलाई जाने का बिरोध करते हुए कहा कि अगर चेकिंग करनी ही थी एक हपता पहले कर ले होती जैकिंग करनी ही ती एक हपता पहले कर ले होती इस तरह से दुकानदारों को परेशान किया जा रहा है जिससे दुकानदारी पर भी फर्क पढ़ रहा है पहली बार टुए है कि जो फशार प्ना दर इसान पहते हैं यह बहुत है जो भी चैकिंग सर्वे जो भी होनी है तो पर ले कर लिए जो इमारगेट सर्वे हैं यह बहुत है यह बहुत है हम तो है यह बहुत है यह बंती है वहां पे तो नहीं उसके बंद कराए जाता है जो हम लोग पनी मिलेगी नहीं तो हम लाएं कहां से है अब हम लोग परिजान कर चास्ता क्या मतलब नहीं करता है अभी पीच में बराबर पनी बंद हो गई कुस्टे बात जो आगरे नहीं मिली अब फिर आगरे आने लगी हम लोग बिलाने लगे अब हम लोग परिजान कर चास्ता क्या मतलब नहीं करता है अभी पीच में बराबर पनी बंद हो गई कुस्टे बात जो आगरे नहीं मिली अब फिर आगरे आने लगे हम लोग लोग लाने लगे